कि कोई कहता है कि मेहल बनवाओंगा मैं और कोई कहता है कि शहर्षाह बन जाओंगा मैं और देखों पर कोई न जाने कि क्या इस जीवन की उकात है अर चार दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात है और देखों आज हम सब सोचते हैं कि उसके पास हमसे ज़्यादा पैसा है प्रपटी है सब कुछ उसके पास ज़्याद है ऐसा नहीं ऐसा नहीं सोचने चीए क्यों कोई कभी कहते हैं कि कोई इंसान किसी इंसान को क्या देता है और पहाना इस आदमी का है कि देने वाला वो होता है कि जब देने पर आजाए तो धेरों पे धेर लगा देता है और जब लेने पर आजाए तो ये चमडी भी उधेर लेता है ये इस जीवन की सच्चाई है जब तक भागना है भागते रहे लेकिन जब उसकी मार पड़ेगी तो कोई नहीं बचा सकता आज क्योंकि कल्योग है तो कहते हैं कि गव माता और बेटियां इस जमाने में सबसे ज़्यादा दुखी है वैसे तो हमारे यूपी के सीएम सर ने पूरा इंतुजाम किया है कि गव माता को ना काटा जाए लेकिन आज वही गव माता धरती माता के रूप में भगवान को पकार रही है आई भाब के साथ एक गव माता के चरणों में ये बजल समरबित ओ तिरी गईया तुझे पुकारे हो कढहिया दरश दिखांदी रहे कढहिया दरश दिखांदी रहे तिरी गईया तुझे पुकारे हो तुझे पकारे, तुझे पकारे, तुझे पकारे अगर कैते हैं की दुआपर मैं मिडा मिडा, भगवान ने कव माता की रक्षा कैसे की कैते हैं गव माता है प्रभू हुद्वापर मैं मारा बन्या है माती, आज नहीं कोई मारा साती हुद्वापर मैं मारा बन्या है माती, आज नहीं कोई मारा साती हुद्वापर मैं मारा बन्या है माती, आज नहीं कोई मारा साती कुमारा कश्ट में ताँदे रहे तेरी गईया तुझे पकार करें तरह से दिखा दे रहे तेरी गईया तुझे पकारें जादा बढ़ते ही जा रहे हैं लिकिन जब भरी सब दोभा के अंदर द्रोपधी की रक्षा किसी ने नहीं की तब वही सामरा द्वारी का पुरी से दोड़ा चला आया और इसलिए गउमाता कहते हैं प्यारे फुद्रोपत की तनलाज बचाई, छीर बढ़ा के कला दिखाई दोपत की तनलाज बचाई, छीर बढ़ा के कला दिखाई फुद्रोपत की तनलाज बचाई, छीर बढ़ा के कला दिखाई शाम महरमान बढ़ा दे रे, तेरी गईया तुझे पुकार तो गईया दरश दिखाँ तेरे, तेरी गईया तुझे पुकार हुआ है हारी बचाई हुआ है हुआ है कहते हैं इस भक्ति की अंदर इतनी शक्ति है और वही शक्ति का चमतकार ठाकुर जी ने कहां दिखा हर नंदी का भात भर्याता सही समय पे काम कराता हर नंदी का भात भर्याता सही समय पे काम कराता हर नंदी का भात भर्याता सही समय पे काम कराता हाठे धीर बन हादी रे तरी गईयात जेपकार तनिया नास तुझे रहे, तोई गईया तुझे पकारे बगतों कहते हैं कि जब इस धरा के उपर जब जब पाप ज़्यादा बढ़ते जाता है और इस पाप की लिमिटेशन ख़तम हो जाती है तब तब भगवान किसी ना किसी रूप में अवतार लेते हैं और कल्यूग में भी ये बात श्रीमत भागवत गीता भी कहती है कि भगवान इस कल्यूग में अवतार लेंगे लेकिन जब जब सारी सीवाएं खतम हो लेंगे पाप घोर अत्याचार होने लगेगा और रामाइन भी कहती है कहती है कि जब जब हो इंधरम की हानी बाढ़े असुर महा अभिमानी तब तब होए कहते हैं कि जब जब होए धरम की हानी बाढ़े असुर महा अभिमानी तब तब धरे प्रभु विभिद शरीरा हरे हे क्रपानिद सज्जन पीरा और कल्यूग में अमतार लेंगे भगवान आगी भगवान को बुलाया और कैते प्यारे हुझा दा पाप धरन पे बढ़ गया पापी आज शिकर पे चड़ गया पापी आज शिकर पे चड़ गया फूरी नी मधूर सुना दी रहे फूरी नी मधूर सुना दी रहे तिरी पैया तुझे को कार कदीया अरस दिखा दे रहे तेरी कहिया तुझे पपारे कहते हैं कि यह कलियुग है कलियुग में जादा कुछ करने की जरूरत नहीं है कि कलियुग केवल नाम अधरा और सुमेर सुमेर नर उतर ही पारा केवल राम का नाम काफी है और इसलिए कहा तु तु कल युग में फिर से आजा गो माता की जान बचा जा देविन्दर विगडिवना दीरे तेरी गईया तु जे पुकारे कदिया आरस बुकारे तेरी गईया तु जे पुकारे कदिया तरश बिखागारे तेरी गईया तु जे पुकारे कदिया तरस बुकारे तेरी गईया तु जे पुकारे झाल